एक ओर कोरोना संक्रमण का खतरा, वहीं दूसरी ओर मौसम की मार, परंतु जिला पुलिस लगातार अपने कर्तव्य में तत्परता से लगी हुई है। अपराधियों के हौसले पस्त करते हुए जिला पुलिस कप्तान श्री प्रदीप शर्मा के निर्देशन में नित नई कार्रवाइयों को अंजाम दिया जा रहा है एवं जिले में अपराधों और अपराधियों पर अंकुश लगाने के हर संभव प्रयास किए जा रहे हैं। अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक श्री नवल सिंह सिसोदिया एवं अनुविभागीय पुलिस अधिकारी ब्यावरा श्री किरण अहिरवार के मार्गदर्शन में थाना प्रभारी करनवास संदीप सिंह मीणा द्वारा उनकी पुलिस टीम के साथ मिलकर हथियारों की स्मगलिंग करने वाले आरोपी को धर दबोचा है। संभावना थी कि आरोपी भारी मात्रा में हथियारों के जखीरे को इधर से उधर करने की फिराक में था। वहीं पुलिस ने सतर्क कार्रवाई से आरोपी के मंसूबों को नाकामयाब कर दिया। दिनांक 23 अगस्त 2020 को मुखबिर-ए-खास से विश्वसनीय सूचना प्राप्त हुई कि एक सांवला सा व्यक्ति काले रंग की नीले पट्टे वाली Hero H F deluxe motorcycle से पचोर से ब्यावरा तरफ निकला है, जिसने एक काले रंग का पिट्ठू बैग टांग रखा है, नीले रंग की शर्ट तथा सफेद रंग का पैंट पहन रखा है। ये सब तो ठीक था, परंतु पुलिस टीम के होश तब उड़ गए जब उन्हें पता चला कि उसकी कमर में दोनों तरफ एक पिस्टल फंसी हुई है, साथ ही उसके पास और भी आग्नेय शस्त्र होने की संभावना है। मुखबिर सूचना पर तत्काल कार्रवाई करते हुए वरिष्ठ अधिकारियों को अवगत कराकर मामले में तेजी दिखाते हुए थाना प्रभारी संदीप सिंह मीणा ने उनकी टीम को ताबड़तोड़ तैयार किया और वाहन लेकर थाने से निकल पड़े। रवाना होकर जैसे ही होटल अमर पैलेस के पास पहुंचे तो पचोर से ब्यावरा जाने वाली लेन पर मुखबिर द्वारा बताए वाहन तथा हुलिये का व्यक्ति जाते दिखाई दिया। संदेही की पहचान होने पर टीम ने हिकमत अमली से उसका पीछा किया। पीछा करते हुए पुलिस टीम ने पुरुषोत्तम यादव की गिट्टी क्रैशर प्लांट के सामने एबी रोड पर उसकी मोटरसाइकिल के आगे अपने वाहन को लगाया और संदेही को रोकने का प्रयास किया, परंतु संदेही अपनी मोटरसाइकिल छोड़कर भागने का प्रयास करने लगा, जिससे हमराह बल तथा गवाहान की मदद से बमुश्किल घेराबंदी कर पकड़ा। नाम पता पूछने पर उसने अपना नाम महेंद्र उर्फ गोलू पिता पन्नालाल राठौर, जाति राठौर, उम्र 23 साल, ग्राम सिरवेल महादेव हनुमान मंदिर के सामने थाना भगवानपुरा जिला खरगोन का होना बताया। सूचना तो पुख्ती थी, इसीलिए टीम में देरी न करते हुए संदेही की तलाशी ली तो उसके पास कमर में फंसी हुई दो पिस्टल प्राप्त हुई। साथ ही उसके कंधे पर टांगे बैग को खोलकर देखने पर भारी मात्रा में असलहा होना पाया गया। महेंद्र राठौर उर्फ गोलू की कमर में दाएं तरफ एक काले रंग की लोहे की धातु की पिस्टल फंसी हुई थी। मैगजीन निकाल कर देखने पर उसने एक जिंदा राउंड भी था। वहीं कमर की दूसरी ओर फंसी एक और पिस्टल की मैगजीन निकाल कर देखने में उसमें भी एक जिंदा राउंड होना पाया गया।
देर न करते हुए पुलिस टीम ने तत्काल उसके बैग की तलाशी लेना शुरू किया, जो पाया गया उसे देखा कि पूरी टीम के होश उड़ गए। संदेही के पुराने इस्तेमाली रैगजीन के काले रंग के हरे पट्टेदार बैग को खोलकर चेक करने पर उसमें एक मटमल्ले रंग का पैंट रखा मिला, जिसे हटाकर देखा तो उसके नीचे छह अलग अलग प्रकार के देसी कट्टे, एक लोहे जैसी धातु की सिल्वर रंग की पिस्टल जिस पर लाल रंग की फाइबर की बट ग्रिप लगी हुई है तथा एक लोहे जैसी धातु का अद्धा तथा एक गांठ बंधी हुई प्लास्टिक की थैली में रखे हुए कुल सात राउंड होने पाए गए। इस प्रकार महेंद्र राठौर उर्फ गोलू राठौर के कब्जे से तीन नग पिस्टल, छह नग देसी कट्टे, एक नग देसी अद्धा, कुल दस फायर आर्म्स तथा कुल नौ नग राउंड तथा एक हीरो डीलक्स मोटरसाइकिल काले रंग की नीले पट्टे वाली जब्त की। महेंद्र राठौर उर्फ गोलू राठौर से उक्त फायर आर्म्स रखने तथा परिवहन करने के संबंध में धारा इक्यानवे का लिखित नोटिस जारी कर लाइसेंस वैध दस्तावेज चाहे गए, जिसके द्वारा कोई वैध दस्तावेज या लाइसेंस प्रस्तुत नहीं किया गया, न ही कोई वैध दस्तावेज या लाइसेंस होना बताया गया। उक्त आरोपी महेंद्र राठौर उर्फ गोलू का अपराध धारा 25 27 आर्म्स एक्ट के तहत दंडनीय पाए जाने से उक्त तीन नग पिस्टल कीमती पचहत्तर हजार रुपये, छह नग देसी कट्टे कीमती तीस हजार रुपये, एक नग देसी अद्धा कीमती पंद्रह हजार रुपये, कुल नौ नग राउंड कारतूस कीमती चार हजार पाँच सौ रुपये एवं एक हीरो एच एफ डीलक्स कीमती पचास हजार रुपये विधिवत समस्त पांचान कुल एक लाख पचहत्तर हजार रुपये का मसरूका वजह सबूत से विधिवत मुताबिक जब्ती पत्रक के मौके पर ही जब्त कर पुलिस ने कब्जे में लिया गया एवं उक्त अपराध के लिए आरोपी को गिरफ्तार किया गया। उपरोक्त बड़ी कार्रवाई को सफलतापूर्वक अंजाम देने में थाना प्रभारी करनवास उप निरीक्षक संदीप सिंह मीणा एवं उनकी टीम का बहुत बड़ा योगदान रहा। राजगढ़ से जगदीश सिसोदिया की रिपोर्ट।
माननीय डीजी सर और सीएम साहब के जो निर्देश है, उसके हिसाब से एक गुंडा अभियान चलाया जा रहा है और जो भी लोग इस तरह की असामाजिक गतिविधियों में हैं, उन सबके विरुद्ध लगातार कार्रवाई की जा रही है। इसी बीच तेईस अगस्त को करनवास थाना प्रभारी को एक सूचना प्राप्त हुई कि एक व्यक्ति जिसका डिस्क्रिप्शन है इस तरह का व्यक्ति संभवतः इसी तरह के अवैध गतिविधियों में तस्करी करने के मामले में यहाँ से ट्रैवल कर रहा है। उन्होंने तत्काल इस सूचना के संबंध में एसडीओपी मैडम किरण और एडिशनल एसपी साहब नवल सिंह सिसोदिया इनको अवगत कराया और उसके बाद रास्ते में चेकिंग लगाई। एम वाई चौसठ अट्ठासी है। ये इसको रोकने का प्रयास किया गया, इसने भागने की काफ़ी कोशिश की गई। आगे जाके एक क्रशर के पास इसको रोका गया। तब इसने अपना नाम महेंद्र उर्फ गोलू, पिता पन्नालाल राठौर, तेईस साल, सिरवेल महादेव हनुमान मंदिर के पास भगवानपुरा थाना जिला खरगोन का इसने अपना एड्रेस बताया। जब इससे पूछताछ की गई और इसकी तलाशी ली गई तो इसमें से करीब तीन पिस्टल और छह अलग अलग प्रकार के देसी कट्टे, एक आ, कुछ नौ कारतूस एक देसी अड्डा जो कट्टानुमा बंदूक होती है वो, इस तरह से टोटल 10 फायर आर्म्स और 9 कारतूस बरामद किए गए। इसके संबंध में।